हेलो, मैं हूं आपका होस्ट अक्षत और paathshaala के clap सीरीज में इस एपिसोड में मैं बात करने वाला हूं बहुत ही इंटरेस्टिंग और मज़ेदार फैक्ट्स कि clap को लिखते कैसे हैं और अनाउंस कैसे करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली clap में हेडिंग में प्रोडक्शन हाउस का नाम होता है, यहाँ पे मे भी लोगो हो सकता है प्रोडक्शन हाउस का, यहाँ पे डायरेक्टर का नाम, यहाँ पे डीओपी का नाम और यहाँ पे हम डेट लिखते हैं, सपोज टू बी 21/9/2021। और यहाँ पे हम लिखते हैं कि कौन सा इफेक्ट चल रहा है। अगर डे का सीन चल रहा है तो डे लिखेंगे, अगर नाइट का सीन चल रहा है तो नाइट लिखेंगे। नेचुरली क्या है वो नहीं लिखना, हमें ये लिखना है सीन हमारा कौन सा है। सीन हमारा नाइट है तो नाइट लिखेंगे, और अगर सीन, सीन हमारा डे है तो हम लिखेंगे डे। और यहाँ पे हमें सीन नंबर लिखना है, यहाँ पे हमें शॉट नंबर लिखना है, यहाँ पे हमें टेक नंबर लिखना है। चलिए एग्जांपल के तौर पे बात करते हैं, हमारा सीन नंबर 8 चल रहा है और उसका पहला शॉट लगा है और उसका पहला टेक लगा है, तो उसमें हम लिखेंगे, और इस 8 नंबर सीन का हमारा पहला शॉट है तो हम लिखेंगे 1, और इस पहले शॉट का हमारा पहला टेक है तो हम लिखेंगे 1, और इसे अनाउंस करेंगे हम 8/1 टेक 1 और आउट। और हमारे डायरेक्टर अगर बोलता है कि हमें नेक्स्ट टेक, अ, एक और करना है तो हम अनाउंस करेंगे सिर्फ और सिर्फ टेक 2। मीन्स इस सीरीज में जितने भी टेक होते जाएंगे बस हमें टेक 2, टेक 3, टेक 4 अनाउंस करना है। और अगर नेक्स्ट टेक है तो हमें सिर्फ और सिर्फ टेक चेंज करना है और हम अनाउंस करेंगे टेक 2, नेक्स्ट टेक के लिए टेक 3, और हमारा शॉट चेंज हो तो हम यहाँ पे लिखेंगे 2, यहाँ पर हमारा 1 हो गया, तो यहाँ पे हम कंप्लीट अनाउंस करेंगे 8/2 टेक 1, कंप्लीट अनाउंसमेंट 8/2 टेक 1। और अगर हमारे डायरेक्टर को पसंद नहीं आया, वो 1 मोर टेक करना चाहते हैं तो टेक 2, और इस तरह से आगे सो ऑन। अगर वो 1 मोर टेक करना चाह रहे हैं तो टेक 3, अगर वो 1 मोर टेक करना चाह रहे हैं तो टेक 4 एंड सो ऑन। अगर हमारा शॉट चेंज होता है वापस से तो हम करेंगे Shot three and take one, और इसे अनाउंस करेंगे eight by three take one. I repeat, eight by three take one. One more take कर रहे हैं डायरेक्टर, उसे मजा नहीं आया टेक में, वन मोर टेक करना चाह रहे हैं, तो इस केस में हमें यहाँ पे टू लिखेंगे और अनाउंसमेंट सिर्फ टेक टू करेंगे। और अगर शॉट हमारा साइलेंट हो, उस वीडियो में हमारा कोई ऑडियो फाइल नहीं हो, तो यहाँ पे हम एस एल टी लिख सकते हैं। दैट मीन्स ये हमारा शॉट साइलेंट है। कई बार हम clap के ऊपर कैम ए या कैम बी भी लिखते हैं। क्या होता है, कई बार हम लोग जब शूट करते हैं तो मल्टीपल कैमरा सेटअप्स होते हैं, तो अलग-अलग कैमरे के लिए हमें अलग-अलग clap करना होता है। तो मान लीजिए अगर हमारा कैमरा ए है तो कैम ए, और अगर दूसरा कैम है तो उसके लिए हम दूसरे साइड का यूज़ करते हैं और वहाँ पे लिखते हैं कैम बी। दैट मीन्स ये Slate हमारा कैम बी के लिए है और ये वाला Slate हमारा कैम ए के लिए है। इस तरीके से हम दोनों ही कैमरों पे Slate करते हैं। सो, हमारा एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है कि हम अनाउंस कैसे करें। क्योंकि हमारे डिपार्टमेंट में दो मेन सेक्शन है, एक तो विजुअल्स, एक ऑडियो। तो clap हमें दोनों के लिए मारना होता है, विजुअल्स के लिए भी और ऑडियो के लिए भी। तो प्लेस हम clap ऐसा करेंगे कि हमारे कैमरे में दिख जाए, और अनाउंस ऐसा करेंगे कि उनके साउंड डिपार्टमेंट को वो हमारा ऑडियो अनाउंस सुनाई दे दे, उसमें रिकॉर्ड हो जाए। तो जब भी कैमरामैन बोलेगा रोलिंग तो हमें प्लेस करना है, और जब साउंड वाला दादा अनाउंस या रोलिंग बोलेंगे तो हमें अनाउंस करना है। Like eight by three take one, तो पहले जैसे कैमरामैन ने बोला clap इन, तो हम करेंगे clap इन, और जब साउंड दादा अनाउंस करेंगे रोलिंग तो हमें अनाउंस करना है eight by three take one clap out. एक टर्म आता है हमारे में साइलेंट शॉट। तो साइलेंट शॉट क्या होता है? वैसे शॉट जिसमें सिर्फ और सिर्फ विजुअल्स है और ऑडियो नहीं है, तो उसमें हम क्या करते हैं, clap में साइलेंट लिख देते हैं ताकि एडिटर को मालूम पड़ जाए कि इस शॉट में सिर्फ और सिर्फ विजुअल्स है, ऑडियो नहीं है। और अगर हम साइलेंट नहीं लिखते हैं तो एडिटर बेचारा विजुअल तो मिलता है और इसके लिए वो ऑडियो क्लिप में उस फुटेज में ढूंढना शुरू करता है जो कि है ही नहीं, और इस वजह से बहुत कन्फ्यूजन क्रिएट होता है। सो, उस कन्फ्यूजन से बचने के लिए हम clap में साइलेंट लिख देते हैं कि इस शॉट में सिर्फ और सिर्फ विजुअल्स हैं और ऑडियो फाइल नहीं है। और इस साइलेंट clap को मारने के लिए हम सिर्फ और सिर्फ clap दिखाते हैं और इस तरीके से हम अनाउंस नहीं करते हैं, सिर्फ और सिर्फ clap इन करते हैं और आउट करते हैं। या फिर हम clap के बीच में फिंगर डाल करके clap दिखाते हैं, लाइक ऐसे कैमरे में प्लेस किए और एग्जिट। इस तरीके से हम साइलेंट clap देते हैं। सो, Clap के इस सीरीज के इस एपिसोड में हमने बात किया कि क्लैप को लिखते कैसे हैं और अनाउंस कैसे करते हैं। सो होपफुली आपको ये चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग लगा होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो भी हमारा क्लैपर बॉय होता है उसके जॉब्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या होते हैं। सो, मिलते हैं आपके नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.